Hello friends, welcome to my channel crack your competition with Anjali. Friends, आज के वीडियो में हम लोग 1 जनवरी 2022 का जो ONLINE EXAM हुआ था उसके SOCIAL SCIENCE के पेपर को सॉल्व करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। SOCIAL SCIENCE का हम लोगों का जो पेपर था उसको सॉल्व करते हैं। SOCIAL SCIENCE का फर्स्ट क्वेश्चन है, समुद्रगुप्त को किस वाद्य यंत्र को बजाते हुए सिक्कों पर दिखाया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री, बीड़ा। समुद्रगुप्त को बीड़ा बजाते हुए सिक्कों पर दिखाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए बी सी कथनों को पढ़ें और सही उत्तर का चयन कीजिए। लगभग 200 सालों के भीतर मगध सबसे महत्वपूर्ण जनपद क्यों बन गया? ए, कई नदियां जैसे गंगा और सोन मगध से होकर बहती थीं। मगध का एक हिस्सा जंगलों से भरा था। सी, इस क्षेत्र में लौह अयस्क की खदानें हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर नंबर। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर, ए बी और सी। ए बी और सी यानी कि कई नदियाँ, कई नदियाँ जैसे गंगा और सोन मगध से होकर बहती थी। मगध का एक हिस्सा जंगलों से भरा था। इस क्षेत्र में लौह अयस्क की खदानें, ये तीनों ही सही हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कथनों ए तथा आर को पढ़ें तथा सही विकल्प को चुनें। अभिकथन ए, रोमन साम्राज्य ने दक्षिण भारत में व्यापार किया। आर कारण दक्षिण भारत में रोमन सोने के सिक्के मिले हैं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा ऑप्शन वन। क्या हो जाएगा? ऑप्शन वन। ए और आर दोनों सही हैं तथा आर ए की सही व्याख्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा मध्ययुगीन काल के वाणिज्यिक शहर का लक्षण रूपक है? मंदिर अर्थव्यवस्था एवं समाज दोनों के लिए ही महत्वपूर्ण था। यह राजाओं की राजधानी थी। वहाँ सामान्यतः मंडप का होता था। पुरोहितों एवं तीर्थ यात्री वहाँ के नागरिकों और यात्रियों के मुख्य संरचना संयोजन बनाते थे। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन थ्री हो जाएगा, वहाँ सामान्यतः मंडपिका होता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, इतिहास के अवधिकरण कालक्रम पर कथनों ए बी और सी पर विचार कीजिए तथा सही उत्तर का चयन कीजिए। ए, इतिहासकारों ने भारत के इतिहास को तीन युगों में बांटा था। आपका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा।
विभाजन धर्म के विचार पर आधारित था, ये भी आपका सही है। विभाजन में उपमहाद्वीप की अपार विविधता की उपेक्षा की गई, ये भी सही है। यानी कि आपका आंसर हो जाएगा ए बी सी तीनों, यानी कि इसका फर्स्ट वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ए बी सी तीनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी सिक्स नंबर, बंजारों के संदर्भ में ए और बी कथनों पर विचार कीजिए तथा सही उत्तर का चयन कीजिए। ए, बंजारे लोग सबसे महत्वपूर्ण व्यापारी खानाबदोश थे, सही है। अलाउद्दीन खिलजी ने बंजारों से नगर के बाजारों तक अन्न को पहुंचाने का काम करवाया, ये भी सही है। तो ए और बी दोनों सही हैं, तो इसका आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फोर, ए और बी दोनों सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी सेवन नंबर, सत्रहवीं सदी तक अनेक यूरोपीय उपनिवेशकों ने नील की खेती करना आरंभ कर दिया था। इस संदर्भ में निम्न का जोड़ी मिलान कीजिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन, ये वाला। ए का हो जाएगा फ्रांसीसी का क्या हो जाएगा आपका चौथा नंबर कैरिबियाई द्वीप। आपका जो बी है पुर्तगाली का हो जाएगा ब्राजील, अंग्रेज का जमैका और स्पेनिश का हो जाएगा वेनेजुएला। तो आपका वन ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी एट नंबर, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए एवं सही विकल्प चुनें। गन्ने की निज व्यवस्था के अंतर्गत बागान मालिक मालिक स्वयं अपनी ज़मीन में गन्ने का उत्पादन करते थे। ऑप्शन नंबर ये है, ये ये सही नहीं है। निज खेती की व्यवस्था में बागान मालिक या तो ज़मीन खरीद लेते थे या दूसरे ज़मींदारों से ज़मीन भाड़े पर लेते थे और मजदूरों को काम पर लगवाकर लगाकर नील की खेती करवाते थे। बिल्कुल सही है। निज खेती व्यवस्था में बागान मालिक को बहुत सारे मजदूरों तथा बड़ी मात्रा में हल एवं बैलों की जरूरत पड़ती थी, ये भी सही है। तो इसका आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, दो हो जाएगा, सॉरी इसका जो होगा आपका नीचे होगा ऑप्शन ये वाला बी एवं सी। तीसरा नंबर आपका सही हो जाएगा, बी एवं सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजा राम मोहन राय ने अपने लेखन में तर्क दिया और विश्वास उत्पन्न किया कि सती होने की अनुमति नहीं है, क्योंकि इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन दो, प्राचीन ग्रंथ इसका समर्थन नहीं करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्ट फोर्टी नंबर, महिलाओं से जुड़े हुए सुधारों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ईश्वरचंद्र विद्यासागर ने विधवा विवाह का मुद्दा उठाया। ये आपका जो है गलत हो जाएगा। मद्रास प्रेसिडेंसी में वीरेशलिंग पंतुलु ने विधवा विवाह के समर्थन में एक संगठन बनाया, बिल्कुल सही है। विवाह करने वाले वाली विधवाओं को समाज में आसानी से स्वीकार कर लिया गया। तो आपका सी वाला भी सही हो जाएगा। सॉरी फ्रेंड्स, ये वाला आपका गलत होगा और ये वाला आपका फर्स्ट नंबर सही हो जाएगा। ईश्वरचंद्र विद्यासागर ने विधवा विवाह का मुद्दा उठाया, सही है। मद्रास प्रेसिडेंसी में वीरेशलिंगम पंतुलु ने विधवा विवाह के समर्थन में एक संगठन बनाया, ये दोनों सही हो जाएंगे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन दो, केवल ए और बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी वन, अभिकरण अभिकथन और कारण को पढ़ें, सही विकल्प चयन करें। उन्नीसवीं शताब्दी में जब लड़कियों के लिए पहले स्कूल खोले गए तो लोगों में उनके प्रति भय था। बी, लोगों का भय, को भय था कि स्कूल जाने पर लड़कियों पर दुष्प्रभाव पड़ेगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन, ए और आर दोनों सही हैं, आर सही व्याख्या करता है ए की। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी टू नंबर, भारत में ब्रिटिश राज के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करें, सही विकल्प चुनें। ए, मध्यम वर्गीयों ने मांग की कि सिविल सेवा परीक्षा भारत में अभी आयोजित की जाए। उनकी यह महत्वपूर्ण मांग थी कि सरकार में भारतीय भी ऊंचे पद प्राप्त करें। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन, ए और आर दोनों सही हैं और आर सही व्याख्या है ए की। नेक्स्ट क्वेश्चन है forty three number, forty three number का क्वेश्चन है आपका, रॉलेट एक्ट सत्याग्रह के विषय में वक्तव्यों पर विचार करें। ए, रॉलेट एक्ट द्वारा पुलिस की शक्तियां बढ़ाई गई थी, लोगों के अधिकार कुचल दिए गए थे, बिल्कुल सही है। मोहम्मद अली जिन्ना, महात्मा गांधी और अन्य सभी का तर्क था कि सरकार को लागू लोगों की मूल स्वतंत्रता समिति करने समिति समिति सीमित करने का कोई अधिकार नहीं था। ये वाला भी आपका सही है बी नंबर। यद्यपि हिंदू व मुस्लिम रॉलेट के विरोध में थे, फिर भी रॉलेट एक्ट सत्याग्रह अंग्रेजों के विरोध में राष्ट्रव्यापी संघर्ष नहीं बन सका। ये आपका गलत हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ए और बी, जिसमें ए और बी दिया होगा वो सही होगा। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन वन, ए और बी दोनों सत्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी फोर नंबर पे आ जाते हैं। फोर्टी फोर नंबर का क्वेश्चन है आपका, सरकारी शिक्षण संस्थाओं में अध्ययन तथा सरकारी संस्थानों में नौकरी के अवसर में सहयोग हेतु किन आधारों को अपनाया जाता है? जाति, पारिवारिक आय, लिंग, व्यक्तिगत आय। तो जाति को अपनाया जाता है, पारिवारिक अपनाए को आय को अपनाया जाता है और लिंग को अपनाया जाता है। तो इसमें ए और बी, सी, ए बी और सी तीनों सही हो जाएंगे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी फाइव नंबर, दिए गए कथन ए व बी को पढ़िए तथा सही उत्तर का चयन कीजिए। पृथ्वी का खिंचाव बल और बल सौरमंडल को बाँध बांधे रखता है, गलत है। बाह्य बाह्य ग्रह सूर्य से बहुत दूर हैं तथा चट्टानों से बने हैं, ये भी गलत है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फोर, ए और बी दोनों गलत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी सिक्स नंबर, गल्फ स्ट्रीम गर्म जलधाराएँ हैं अतः इनमें चलने की प्रवृत्ति डैश। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू, ध्रुवों की ओर है। गल्फ स्ट्रीम गर्म जलधाराएं हैं अतः इनमें चलने की प्रवृत्ति किधर है? ध्रुवों की ओर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी सेवन नंबर, देशांतर के संबंध में निम्न दो कथनों पर विचार कीजिए। सभी देशांतरीय यमोत्तर की लंबाई समान होती है, सही है। प्रमुख यमोत्तरों का मान 180 डिग्री देशांतर होता है, ये आपका गलत है। तो ये ए सही है तथा बी गलत है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन, ए सही है और बी गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फोर्टी एट नंबर, निम्नलिखित कथनों ए, बी तथा सी पर विचार कीजिए तथा सही विकल्प का चुनाव कीजिए। विश्व के ताप कटिबंधों का वर्गीकरण अक्षांशों के आधार पर होता है, सही है। उत्तर और दक्षिण ध्रुवों को जोड़ने वाली काल्पनिक रेखाएँ अक्षांश कहलाती हैं, गलत है। सभी देशांतरों की लंबाई समान होती है, ये सही है। यानी कि इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ए और सी। ए और सी किसमें दिया है? ऑप्शन नंबर तीन में, केवल ए और सी सही है। तो आपका आंसर हो जाएगा option number three. Next question है फोर्टी नाइन नंबर, भारत के भौगोलिक लक्षणों को पढ़ाते हुए अध्यापिका ने छात्राओं को विंध्य एवं सतपुड़ा श्रृंखलाओं में बहने वाली नदियों को मानचित्र पर चिन्हित करने को कहा। निम्नलिखित में से कौन सी नदियों को वह चाहती थी कि छात्र चिन्हित करें? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन, नर्मदा एवं तापी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फिफ्टी नंबर, महासागरीय धाराओं के संदर्भ में निम्न में निम्न दो कथनों पर विचार कीजिए तथा सही विकल्प का चुनाव कीजिए। जिस स्थान पर गर्म तथा ठंडी जलधाराएँ मिलती हैं वह स्थान विश्व भर में सर्वोत्तम मत्स्य क्षेत्र माना जाता है, सही है ये। जहाँ गर्म एवं ठंडी जलधाराएँ मिलती हैं उस स्थान पर नौ संचालन में बाधा उत्पन्न होती है, बिल्कुल सही है। यानी कि इसके दोनों ही सही हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ए तथा बी दोनों सही हैं, ये आपका हो जाएगा थ्री नंबर का। थर्ड नंबर है ये, ए बी तथा दोनों सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फिफ्टी वन नंबर, प्रारंभिक एवं माध्यमिक स्तर की एक कक्षा एक कक्षा में शिक्षिका पारितंत्र के विषय में पढ़ा रही है। निम्नलिखित में से उनके लिए क्या उपयोगी सूचना हो सकती है? स्थान विशेष की जलवायु संबंधी परिस्थिति सही है। अधिक वर्षा वाले वन उदाहरण के रूप में ये भी सही है। एक छोटी ताल उदाहरण के रूप में ये भी सही है। ए बी सी तीनों सही है। तो देख लेते हैं इसमें कौन सा ऑप्शन होगा। इसका ऑप्शन हो जाएगा option number four, A B C तीनों। ऑप्शन नंबर फोर इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी टू नंबर। निम्न कथनों पर विचार कीजिए तथा सही विकल्प का चुनाव कीजिए। आर्द्रता महानगरों पर सबसे अधिक तथा महाद्वीपों के ऊपर सबसे कम पाई जाती है, बिल्कुल सही है। संघनन ठंडा होने की मात्रा तथा हवा के सापेक्ष आर्द्रता पर निर्भर होता है, ये भी सही है। जेट हवाई जहाज के पीछे सफ़ेद पथ इंजन से निकली नमी होती है जो संघनित हो जाती है, ये भी बिल्कुल सही है, यानी कि इसके तीनों ऑप्शन सही हैं। इनमें से कोई भी ऑप्शन नहीं है तो इसका लास्ट वाला ऑप्शन हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फोर, सभी ए बी तथा सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फिफ्टी थ्री नंबर। वायु दाब के संबंध में निम्न कथनों में कौन सा कथन सही है? समुद्र स्तर पर वायु दाब सबसे कम होता है, ये गलत है आपका। इसमें आपका आंसर हो जाएगा ऊंचाई पर जाने पर वायु दाब घटता है, ये वाला आपका ऑप्शन सही हो जाए, ऊंचाई पर जाने पर वायु दाब घटता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी फोर नंबर। निम्नलिखित कथनों पर ए बी तथा सी पर विचार कीजिए और सही विकल्प का चुनाव कीजिए। मानव बस्तियाँ इस बात को दर्शाती हैं कि किस प्रकार ने किस प्रकार मानव ने अपने वातावरण को अपने अनुकूल बनाया है, बिल्कुल सही है। एक आदर्श बसाव स्थान के चुनाव में प्राकृतिक दशाओं का कोई योगदान नहीं है, बिल्कुल गलत है ये। केवल जब मनुष्य ने फसलें उगाना प्रारंभ किया तब उनके लिए स्थायी घर बनाना आवश्यक हो गया, बिल्कुल सही है, यानी कि ए और सी इसका सही हो जाएगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर थ्री, केवल ए तथा सी सही है। ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फिफ्टी फाइव नंबर। जल एक संसाधन के संबंध में कथन ए बी सी को ध्यान में रखते हुए सही विकल्प का चुनाव कीजिए। पृथ्वी पर जल न बढ़ाया जा सकता है और न घटाया जा सकता है, बिल्कुल सही है। केवल दो पॉइंट सात प्रतिशत पृथ्वी का पानी मानव उपयोग के लिए उपयुक्त है, सही है। जल एक नवीकरणीय संसाधन है, बिल्कुल सही है। इसके तीनों ऑप्शन सही हो जाएंगे ए बी सी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा option number four, A B तथा सी तीनों ही सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी सिक्स नंबर।
प्रारंभिक स्तर पर एक शिक्षिका अपनी कक्षा में खनिजों के बारे में चर्चा करना चाहती है। निम्न में से किन उदाहरणों को अपनी कक्षा में उपयोग में लाना चाहिए? तांबा सही है, अभ्रक बिल्कुल सही है, नमक बिल्कुल सही है, चूना पत्थर बिल्कुल सही है। यानी कि इसके चारों ऑप्शन सही हैं, तांबा, अभ्रक, नमक और चूना पत्थर सभी को उपयोग में लाया जा सकता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, सभी ए बी सी डी तीनों चारों सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी सेवन नंबर, दिए गए लक्षणों ए तथा बी के आधार पर फसल की पहचान करें। ए में दिया है, इसके लिए गर्म एवं आर्द्र जलवायु और सुअपवाहित दोमट मृदा की आवश्यकता होती है। इस फसल की वृद्धि के लिए पर्वतीय ढाल अधिक उपयुक्त होती है। तो ऐसी कौन सी फसल है इनमें से? तो वो है कॉफ़ी। इसमें राइट आंसर ऑप्शन टू हो जाएगा कॉफ़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका fifty eight number, fifty eight number का क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा विविधता की ओर संकेत करता है? समान जाति के परंतु भिन्न स्थानों पर रहने वाले लोग अपनी ही जाति के लोगों से शादी विवाह करते हैं, गलत हो जाएगा। एक ही इलाके के छात्र परंतु भिन्न जातियों से संबंध रखते हैं, स्कूल में पढ़ते हैं, बी ऑप्शन आपका सही है। समान धार्मिक आस्था से संबंध रखने वाले लोग और एक ही इलाके में रहते हैं, ये गलत है आपका। विभिन्न समुदायों की ज़रूरतों की खाद्य सामग्री और कपड़े एक शॉपिंग इलाके में उपलब्ध हैं, ये बिल्कुल सही है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका बी और डी। बी और डी देख लेते हैं किस ऑप्शन में दिया है। बी और डी दिया है आपके चौथे ऑप्शन में, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर बी और डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी नाइन नंबर का, फिफ्टी नाइन नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा चलन विविधता की स्वीकार्यता की तरफ संकेत करता है? ए महिलाओं को सार्वजनिक वाहनों जैसे टैक्सियों, तिपाइयों और बसों को चलाने के लिए प्रोत्साहित करना, सही हो जाएगा आपका। आत्म सहायता गुट बनाना जिनमें केवल महिलाएं हों और वो भी कुछ समुदायों से, गलत है। कुछ समुदायों को लोगों को जमीन और दूसरी संपत्तियां खरीदने की अनुमति देना, गलत हो जाएगा ये। त्योहारों को मनाने के लिए एक पार्क उन लोगों के लिए सुरक्षित रखना जो आसपास के इलाकों में रहते हैं, ये आपका सही हो जाएगा। यानी कि इसमें जो आपका सही होगा वो हो जाएगा ए और डी। ए और डी किस ऑप्शन में दिया है? चौथे ऑप्शन में दिया है, इसमें चौथा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा ए और डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी नंबर क्वेश्चन, महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम 2009 के अनुसार ग्रामीण क्षेत्रों में रोजगार के अवसरों को पहचानने और उत्पन्न करने का दायित्व है। तो ये दायित्व है ग्राम पंचायत का, ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सिक्सटी वन नंबर, वन मिनट फ्रेंड्स, कोई क्वेश्चन छूटा है क्या? एक बार देख लें। नहीं, सही है। सिक्सटी वन नंबर पे आ जाते हैं हम लोग। सिक्सटी वन नंबर का क्वेश्चन दे रखा है, निम्नलिखित का सुमेल कीजिए तथा सही विकल्प का चयन कीजिए। सरकार के स्तर निर्णय के प्रकार, यानी कि किस सरकार का आ, कौन सा निर्णय है, आ, कौन सी सरकार कौन सा निर्णय लेती है, ठीक है। तो केंद्र सरकार का जो काम होता है वो होता है ए का हो जाएगा आपका दूसरा वाला, दो हज़ार के नोट का दो हज़ार दो हज़ार रुपये का नोट जारी करने का निर्णय ये केंद्र सरकार का होता है। राज्य सरकार का क्या कार्य होता है? राज्य सरकार का कार्य है क्षेत्रीय परिवहन कार्यालय बनाने का निर्णय। क्षेत्रीय परिवहन कार्य बना कार्यालय बनाने का निर्णय ये हो जाएगा आपका राज्य सरकार का, और स्थानीय सरकार का हो जाएगा रत्नागिरी में एक हिस्से को खोलने का निर्णय, ये आपका स्थानीय सरकार का है। तो ए में आपका दूसरा, बी में तीसरा और सी में पहला। ये देख लेते हैं कौन से में है। ए में दूसरा, बी में तीसरा। वन मिनट देखते हैं कौन सा ऑप्शन है इसका। ए में तीसरा, बी में दूसरा, ए में तीसरा, बी में दूसरा, आपका हो जाएगा आपका दूसरा नंबर आंसर आपका सही हो जाएगा। Option number two, sorry option number three, A में दूसरा, बी में तीसरा और सी में पहला, ये आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी टू नंबर, आकस्मिक रोजगार से क्या अभिप्राय है? तो आकस्मिक रोजगार से क्या अभिप्राय है? नियुक्तिकर्ताओं द्वारा जरूरत के अनुरूप मजदूरों को काम पर बुलाना, आपका राइट आंसर हो जाएगा option number three. Next question है सिक्सटी थ्री नंबर, वस्त्र व्यापार में निम्नलिखित में से कौन सा सबसे अधिक लाभ कमाएगा? तो उत्तर हो जाएगा बहुराष्ट्रीय कंपनी। बहुराष्ट्रीय कंपनी वस्त्र व्यापार में सबसे अधिक लाभ कमाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी फोर नंबर, प्रजातंत्र की बुनियादी विशेषता क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री समानता। प्रजातंत्र की बुनियादी विशेषता है समानता। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव, कविता सुबह पाँच बजे बस अड्डे पर चाय बेचती है। वह सात बजे दूर कुएँ से पानी ले जाने लेने जाती है। घर वापस आकर वह खाना बनाती है, कपड़े धोती है, घर की सफाई करती है और फिर बाजार अपनी चाय की दुकान के लिए सामान ले जा लेने जाती है। कविता सामान सामना कर रही है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू दोहरा बोझ। दोहरा बोझ उस पर पड़ रहा है। नेक्स्ट आपका सेकंड नंबर का आंसर आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट है सिक्सटी सिक्स नंबर का क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन से मौलिक अधिकार का हनन होगा अगर जैन समुदाय के लोगों के एक समूह को जैन तीर्थंकरों तीर्थंकरों की सीख सीखों पर शिक्षा केंद्र खोलने की अनुमति नहीं दी जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, सांस्कृतिक और शैक्षणिक अधिकारों का अधिकार, इसका हनन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी सेवन नंबर का। सिक्सटी सेवन नंबर का क्वेश्चन है, संवैधानिक उपचारों के अधिकार से क्या अभिप्राय है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, नागरिकों का उनके मौलिक अधिकारों के हनन होने पर न्यायालय में अपील करने का अधिकार, ये संवैधानिक उपचारों के अधिकार का अर्थ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सिक्सटी एट नंबर, सर्वोच्च न्यायालय के किस क्षेत्राधिकार के अंतर्गत केंद्र एवं राज्यों के बीच विवाद को शामिल किया जाता है? तो ये किया जाता है प्रारंभिक क्षेत्राधिकार के प्रारंभिक क्षेत्राधिकार में इसको शामिल किया जाता है। सर्वोच्च न्यायालय के प्रारंभिक क्षेत्राधिकार के अंतर्गत केंद्र एवं राज्यों के बीच विवाद को शामिल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी नाइन नंबर, निम्नलिखित अभिकथन ए तथा कारण आर को पढ़ें। इतिहास में साम्राज्य वन संसाधनों के लिए आदिवासियों पर निर्भर रहते थे। बी आदिवासियों के पास वनों तक पहुंच का गहन अध्ययन ज्ञान और साथ ही साथ अधिकतर वनों पर अधिकार भी था। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन वन हो जाएगा। ए और आर दोनों ही सही है और आर सही व्याख्या करता है ए की। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और सही विकल्प का चयन कीजिए। अल्पसंख्यक शब्द का इस्तेमाल ऐसे समुदायों के लिए किया जाता है जो संख्या की दृष्टि से बाकी आबादी के मुकाबले बहुत कम है। बिल्कुल सही है। अल्पसंख्यक शब्द केवल संख्या के सवाल तक ही सीमित नहीं है, बल्कि सत्ता संसाधनों तक पहुंच आदि के मुद्दे से इससे जुड़े हुए हैं। बिल्कुल सही है, यानी कि ए और बी दोनों सही हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, ए और बी दोनों सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सेवेंटी वन नंबर, सबसे उचित विकल्प को लेते हुए वाक्य को पूरा करें। यह सुनिश्चित करने के लिए कि पाठ्यक्रम, सॉरी फ्रेंड्स क्वेश्चन पढ़ना भूल गए। सामाजिक विज्ञान के शिक्षण में हम अंतर विषय उपागम का प्रयोग करते हैं डैश। यह सुनिश्चित करने के लिए पाठ्यक्रम पूरा हो जाए, विषयगत सीमाओं के अंतर्गत अधिगम दशाएं निश्चित करने के लिए, विषयों के बीच अंतर संबंध को अंतर निर्भरता का निर्देशन देने के लिए, या कक्षा को अधिक सजग एवं क्रियाशील बनाने के लिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन थ्री नंबर, विषयों के बीच अंतर संबंध तथा अंतर निर्भरता का निर्देशन करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सेवेंटी टू नंबर, सामाजिक विज्ञान बच्चों को प्रमुख रूप से तैयार करता है। स्वतंत्र रूप से सोचने की क्षमता हेतु सही है। अंधविश्वासों पर प्रश्न करने की क्षमता हेतु ये भी सही है। लिंग पूर्वाग्रह और रूढ़ियों की बनी पूर्व समझ को तोड़ने की समझ बनाने हेतु ये भी सही है। सामुदायिक नियमों और सामाजिक आचारों का पालन करने की क्षमता हेतु ये गलत है। तो आपका हो जाएगा आंसर ए बी सी तीनों, यानी कि आपका आंसर हो जाएगा option number one, A B और सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी थ्री नंबर। कक्षा में महिलाओं की समस्याओं की ओर संवेदनशीलता को प्रोत्साहित किया जा सकता है। छात्रों को इतिहास में महिला के ऊपर पाठ्यपुस्तकों को पढ़ाने, पढ़ने के लिए कहने के द्वारा गलत है ये। महिलाओं के लिए संवैधानिक प्रावधानों को सूचीबद्ध करने के द्वारा ये भी गलत है। भेदभावों के साक्ष्यों पर सामूहिक आत्मविश्लेषण के द्वारा सही है। समाज में पुरुषों और महिलाओं के बीच शक्ति बल संबंधों पर चर्चा करने के द्वारा ये भी बिल्कुल सही है। बी और डी इसका सही हो जाएगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, बी और डी। वन मिनट फ्रेंड्स, गलत है ये, आपका ऑप्शन होगा इसमें ऑप्शन नंबर फोर, सी और डी। ठीक है, सी और डी इसका ऑप्शन नंबर ये आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सेवेंटी फोर नंबर। सामाजिक विज्ञान की कक्षा में अध्यापक एक विशेष संस्कृति के शिल्प तथ्य और लोक कक्षाओं का प्रयोग करता है ताकि उस संस्कृति के संदर्भ में छात्रों की जिज्ञासा बनाई रखी जा सके। यह उदाहरण कहानी कथन का गलत, रोल प्ले का गलत, स्रोत पद्धति का सही, मुक्त परिप्रश्न का, तो ये भी सही है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी और डी। तो देख लेते हैं इसमें सी और डी किस ऑप्शन में दे रखा है। ये दे रखा है ऑप्शन नंबर फोर में, तो ऑप्शन नंबर फोर इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, सी और डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सेवेंटी फाइव नंबर। सामाजिक विज्ञान का प्रभावी शिक्षण महत्वपूर्ण रूप से जुड़ा हुआ है। परियोजनाओं और असाइनमेंट के कार्यान्वयन के मध्य से रटने को समझने के लिए बिल्कुल सही है। स्मृति स्तर शिक्षण और व्यक्तिपरक मूल्यांकन तकनीकी से गलत है। अत्यधिक जटिल और महंगी शिक्षण सहायता का बार बार उपयोग करने से ये भी गलत है। स्कूल पुस्तकालय का सुचारू संचालन एवं संसाध संचलन एवं संसाधनों को उपयोग में लाने की शिक्षक की क्षमता और सृजनात्मकता से ये भी सही है। तो ए और डी आपका सही हो जाएगा। ए और डी किस ऑप्शन में दे रखा है? ये दे रखा है ऑप्शन नंबर फोर में, तो इसका ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल सही हो जाएगा, ए और डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सेवेंटी सिक्स नंबर।
एक लोकतांत्रिक कक्षा में शिक्षकों की क्या जिम्मेदारी है? कक्षा संबंधी निर्णय सरकार के लिए छोड़ना नहीं। कक्षा में अनुशासन संबंधी मुद्दों को नज़रअंदाज करते हुए पाठ्यक्रम पर ध्यान देना बिल्कुल नहीं। स्कूल प्रबंधन और छात्रों के बिना स्वतंत्र रूप से नियम और कायदे स्थापित करना ये भी नहीं होगा। छात्रों को अपनी बात स्वतंत्र रूप से कहने के युक्तिपरक अवसर प्रदान करना, ये आंसर आपका वन मिनट फ्रेंड्स, तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, छात्रों को अपनी बात स्वतंत्र रूप से कहने के युक्तिपरक अवसर प्रदान करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सेवेंटी सेवन नंबर, किलपैट्रिक के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी शैक्षिक विधि लोकतंत्र के संकल्पनाओं के शिक्षण के लिए सर्वोत्तम विधि है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, खोजबीन विधि। किलपैट्रिक के अनुसार खोजबीन विधि शिक्षा शैक्षिक विधि लोकतंत्र की संकल्पनाओं के शिक्षण के लिए सर्वोत्तम विधि है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सेवेंटी एट नंबर, विभाजन विषय पर चर्चा चर्चा के लिए आप कक्षा में कौन सा प्राथमिक स्रोत ला सकते हैं? तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर वन, दिल्ली के पुराने किले में सन 1948 के शरणार्थी कैंप की तस्वीरें या चित्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी नाइन नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प आलोचनात्मक चिंतन के बेहतर अवसर प्रदान करने वाली सामाजिक विज्ञान की कक्षा को बेहतर तरीके से दर्शाता है? छात्र केवल शैक्षणिक शिक्षण गतिविधि के अंत में सवाल प्रश्न पूछते हैं, गलत। छात्रों के प्रश्नकाल का समय शिक्षक के प्रश्नकाल के समय के अनुपात में अधिक है, बिल्कुल सही। कक्षा में चर्चा किए गए विषय पर प्रमाण उपलब्ध कराना, ये भी सही है। शिक्षक को किसी शिक्षक को विषय पर एक से अधिक विचार दृष्टिकोण चाहिए, बिल्कुल सही है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी और बी, सी और डी। तो इसका बी और सी, बी, सी और डी देखते हैं कौन से में है, तो इसका आंसर हो जाएगा option number two, B, C और डी। ऑप्शन नंबर टू इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका एट्टी नंबर का क्वेश्चन, मान लें कि आप छात्रों को वेतन वेतन दरें तय करना सिखाती हैं, निम्नलिखित में से कौन सा अति प्रासंगिक है? श्रमिकों से आंकड़े एकत्रित करना सही है, वेतन पर सरकारी विवरण सही है, श्रम कानून संहिता ये भी सही है, उपभोक्ता व्यय का सर्वेक्षण ये गलत है। ए, बी और सी सही हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा आपका option number one, A, B और सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका एटी वन नंबर क्वेश्चन, सामाजिक विज्ञान की कक्षा के संदर्भ में ए और बी कथनों को पढ़िए तथा सही विकल्प का चयन कीजिए। बच्चों को द्वंद्व संघर्ष के बारे में जानने और पूछताछ से दूर रखना चाहिए, गलत।
शिक्षा शास्त्रीय दृष्टिकोण से जो द्वंद्व संघर्ष मीडिया में निपटाया निपटा दिया गया हो, जिस पर बहस एवं चर्चा हो चुकी हो, वह कक्षा में शिक्षण के लिए अधिक उपयुक्त होगा। बिल्कुल सही है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए गलत है, बी सही है। ये किस ऑप्शन में दिया हुआ है आपका? ये दिया हुआ है दूसरे नंबर में। ए आपका गलत है और बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका एटी टू नंबर का क्वेश्चन। एटी टू नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा प्रश्न आलोचनात्मक चिंतन के दृष्टिकोण के प्रयोग द्वारा उत्तर के लिए अवसर प्रदान करता है? वन मिनट। ये है इसका दिया हुआ, क्यों भारत में महिलाओं का प्रतिनिधित्व इतना कम है? क्या आप समझते हैं कि अमेरिका और यूरोप ने महिलाओं के प्रतिनिधित्व के संतोषजनक स्तर को प्राप्त कर लिया है? ये आपका बिल्कुल सही है। बी नंबर में दिया है, क्या आप इस बात से सहमत हैं कि आर्थिक हाशियाकरण और सामाजिक हाशियाकरण आपस में जुड़े हुए हैं? क्यों? ये भी सही है। सी, आप सरकार शब्द से क्या समझते हैं? पांच तरीकों को सूचीबद्ध कीजिए जिनसे सरकार लोगों को प्रभावित करती है। ये आपका गलत हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए और बी। ये ए और बी किस ऑप्शन में दिया हुआ है? ये दिया है सेकंड नंबर के ऑप्शन में, तो आपका सेकंड नंबर बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका एटी थ्री नंबर, निम्नलिखित में से कौन से उदाहरण प्राथमिक स्रोतों के हैं? ए में चित्र दिया है, सही है। बी में विश्वकोश गलत हो जाएगा। भाषण सही है। डी डायरी ये भी सही है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, सी तथा डी। तो इसका राइट आंसर आपका कौन सा ऑप्शन में दिया हुआ है? सेकंड नंबर में दिया हुआ है ए, सी तथा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका एट्टी फोर नंबर, सामाजिक विज्ञान के बारे में सामान्यतः भ्रांत धारणाओं के संदर्भ में कथन ए और कारण आर को पढ़िए। कथन ए दिया हुआ है, सामाजिक विज्ञान को पाठ्यचर्या के दूसरे विषयों की तुलना में कम महत्व मिलता है। कारण दिया हुआ है इसका आर, छात्र सामाजिक विज्ञान की अंतर्वस्तु को समझने में अरुचिकर या उदासीन महसूस करते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, ए और आर दोनों सही है तथा आर सही व्याख्या है ए की। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है आपका एटी फाइव नंबर का। एटी फाइव नंबर में क्वेश्चन आपका है, निम्नलिखित एक विशिष्ट परियोजना रिपोर्ट के कुछ भाग हैं। ए विश्लेषण तथा चर्चा, बी सारांश तथा निष्कर्ष, सी शोध प्रश्नों के लिए पृष्ठभूमि, डी वर्गीकरण तथा आंकड़ों के स्रोत, डी सॉरी ई सुझाव। तो इसमें आपको परियोजना रिपोर्ट के लिए सबसे उपयुक्त कौन सा क्रम हो सकता है, क्रम में इसको लगाना है। तो पहले नंबर पे हो जाएगा आपका सी, पहला सी हो जाएगा, पहला हो जाएगा सी। दूसरे नंबर पे आ जाएगा आपका वर्गीकरण, ये वाला। तीसरे नंबर पे आ जाएगा आपका आ, क्या बोलते हैं, तीसरा विश्लेषण तथा चर्चा। चौथे नंबर पे आ जाएगा आपका सारांश और पाँचवें नंबर पे आ जाएगा आपका सुझाव। पहला नंबर शोधकर्ता प्रश्नों के लिए पृष्ठभूमि, फिर हो जाएगा वर्गीकरण तथा आंकड़ों के स्रोत, फिर हो जाएगा आपका विश्लेषण तथा चर्चा, उसके बाद सारांश तथा निष्कर्ष, उसके बाद सुझाव, यानी कि हो जाएगा आपका C D C D A B E, C D A B E. ये किस ऑप्शन में दिया हुआ है देख लेते हैं। C D A B E, C D A B E ये दिया हुआ है आपका तीसरे नंबर में ये वाला, तो ये आपका थर्ड नंबर का ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 86 नंबर का क्वेश्चन, परियोजना रिपोर्ट के मूल्यांकन के लिए निर्देशों के सूत्रीकरण के लिए निम्नलिखित में से सबसे कम महत्व दिया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, शिक्षक का मार्गदर्शन, इसको सबसे कम महत्व दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 87 नंबर का क्वेश्चन, निम्न प्रश्न में कौन सी ज्ञानात्मक प्रक्रिया का आकलन होता है? भारत में गरीबी कम करने में महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम के प्रभाव का अध्ययन कीजिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, मूल्यांकन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 88 नंबर, निम्नलिखित प्रश्नों में कौन सा संकल्पनात्मक ज्ञान को आंकता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, अंतर्जनित व बहिर्जनित बल क्या होता है, ये आ, क्या करता है, संकल्पनात्मक ज्ञान को आंकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 89 नंबर का क्वेश्चन, निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा बाल अधिकार अधिनियम 2009 के अनुसार मूल्यांकन कार्यप्रणाली के विकास के समय निम्नलिखित में से कौन सा विचारणीय होना चाहिए? बच्चों को नियमित रूप से गृह कार्य दिया जाना चाहिए, गलत हो जाएगा ये। जहाँ तक हो सके शारीरिक दंड की उपेक्षा की जानी चाहिए, ये भी नहीं है। परीक्षा केवल पाठ्यक्रम के पूरा होने के बाद होनी चाहिए, ये भी नहीं है। तो देख लेते हैं कौन सा ऑप्शन है। नेक्स्ट है आपका फोर्थ नंबर, बच्चों को भय अभिघात और चिंता मुक्त बनाए, ये आपका बिल्कुल सही हो जाएगा option number four. Next and last question ninety number का क्वेश्चन है ये, सामाजिक विज्ञान की कक्षा में अधिगम के लिए आकलन निश्चित करता है। ए, शिक्षक को अपनी शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को पुनरावलोकन, समीक्षा तथा रूपांतरित करने के लिए सही है। छात्रों को अपने समवयस्कों के आकलन का लगातार प्रयोग करना गलत है। आकलन की बहुविध रणनीतियों का प्रयोग करना सही है। आकलन की रूपरेखा को प्रतिपादित करते समय बोर्ड के दिशा निर्देशों का प्रयोग, ये भी गलत है। तो ए और सी आपका सही हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, ए और सी।
ये आपका हो गया। फ्रेंड्स, आपका सोशल साइंस का फर्स्ट जनवरी यानी कि एक जनवरी 2022 का सोशल साइंस का पेपर सॉल्व हो चुका है। आप इसको अच्छे से पढ़ लीजिए। इसी टाइप के क्वेश्चंस आपके आने वाले जो अभी एग्जाम है सीटेट का उसमें पूछे जा सकते हैं। फ्रेंड्स, आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर अवश्य कीजिए। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। फ्रेंड्स, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।